हाई फ्रेंड्स आप लोगों के लिए एक टपवेक की बहुत ही बढ़िया प्रोड़क लेके आएगो और ये प्रोड़क का नाम है इजी स्पुड़ी ये प्रोड़क वो सारी लेडिस को बहुत ही पसद आएगी जिनको अपने घर में चीजे बनाना अच्छा लगता है जिनको अपने हाथों से चीजे बनाना अच्छा लगता है और कीचन में बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड करना नहीं अच्छा लगता है ये वो लोगों को सबसे ज्यादा पसद आएगा जो हार्ड़ वर्क में नहीं स्मार्ट वर्क में बिल्यू करते हैं और ये ये 2020 में तो सेटी चलेगा सेवन कंपोनेंट में ये प्रोड़क्ट आता है जिस पर 1.25 लीटर का ये जो नीचे का बेज है नीचे नीचे विंग दी गई है जो रिंग है वो डिटेचेवल भी है क्लीनिंग परपस के हिसाब से प्लस ये एंटी स्किल का काम करेगी यहां पर लीटर में आती है और मुझे उसके अंदर थोड़ा सा लिक्विड एड करना है जो बैस टेक्नोलोजी यह है कि यह दो गियर पर काम करता है एक जब मैं इसे पर आडजेस्ट करोंगी तो लिक्विड इसे मेरी बनेगी और जब मैं इसे गियर टूब रखोंगी तो जब मुहें हाड चीजर बनानी जैसे आठा गोन ना हे गयरे तो मैं इसे आज मैं सबसे पहली चीज करूंगी कि जो हम लीडीज लोगों के लिए मैंने का स्मार्ट वॉर्ट करने वाले लोगों को यह प्रोड़क्त बहुत पसंद आएगा सिताफल एक ही ऐसा फूर्टी जो सबको खाना अच्छा लगता है पर इसके बी निकाल के खाना तो कभी अच अच्छा लगता है सिताफल की रबड़ी बहुत अच्छी लगती है सिताफल का आइस क्रीम बहुत अच्छा लगता है पर एक मिनिट आंप बंद करिये और सोचिए कि यह भी आप आपके घर में कैसे निकालते हो इसके साथ में अगर यह घर में बनाने की नोगता है तो शा सिताफल रबड़ी बनाना है और आप जब यह हमसे लेंगे तो इसके साथ में यह और सारी रेसिपी आप कैसे बना सकते हो यह भी हम आपको बताएंगे कि मैं अभी आपको दिखाने जा रही हूँ वो है सिताफल का फल्क निकलना मैं साथ में इसमें थोड़ा सर मिल्क डाल रही हूँ और यह मिल्क में इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि मुझे बाद में इसका सिताफल का मिल्क शेक ही बनाना है अब मैं इसको यहाँ पर यह जो दो जैसे तीत जैस बना है और यह यहां से भी लॉक हो जाएगा मैंने जैसे कहा था कि हम जब लिक्विड चीज़ें बनाएंगे तो गियर वन पे इसको एड़ेस्ट करेंगे और यह मैं अभी बंद कर दे रही हूं और आप देखें कितनी आसाल इसे आप अगर देख पा रहे हो तो यहां से आपको ली उपर रूचे होते हुए इसका मतला इसको निकल चुके है पर इसका जो बेस्ट पार्ट हुआ है वो यह है कि बड़े आसानी से में इसके यह बी निकले है निकल दे रही हूं और बीबी पूरे के पूरे निकल के आगे है जो बेस्ट पार्ट है इसका इसके अंदर की जरावी इतने आसानी से यह भी निकल जा रहे है आप सुचिए कि अब आपको सिताफल की रबड़ी बनाने है सिताफल का आईस्क्रीम बनाना है सिताफल का मिलक्षेक बनाना है तो यह शायद कितने आसानी से और अगर आपने एक चीज़ देखी होगी तो यह 2020 में हम जो सबसे बड़ी बात करते हैं वो सेहत की इसके पहले ऐसा हो जाता था कि शायद हम बाहर जाके मिलक्षेक पीके आ जाते थे पर आज की दिन में यह शायद हमारे लिए पॉसिबल नहीं है और एक बहुत अच्छी चीज जो मैं आपको दिखाना चाहरी हूँ वह यह है कि यह जो मैंने पल्प मिकला पर उसकी फाक वैसी की वैसी ही रही है अब मैं अगर इसके अदर अगर मुझे शिता पल्प की रबड़ी बनानी थी तो मुझे सिर्फ मेल मेल और दूद यह देखें बहुत अच्छे से इसका पल्प निकल गया है मैंने पहले ही कहा था कि वो लिदी जिनको कीचन में काम करना तो अच्छा लगता है पर स्मार्ट वर करना चलता है मैंने दूद लिए एक थोड़ा सा एडिशनल विकॉस कस्टड एपल है तो वह अल्रड़ी स्वीटी है पर मैं इसके अंदर एक थोड़ा सा पाउडर शुगर एड़ कर रही थी और अगीन मैंने इसको फिक्स कर दिया और एक तो ने चार पाउड़ शुगर शायद मुस्किल से एक दस सेकंड हुआ और मैंने मेरा बहुत सुन्दर सा सिता फल का मिलकशेक बना लिया और वो भी विदाउट इलेक्ट्रिक सेटी ना मैंने और एक चीज़ देखिए कि मेरे हाथ में मैंने डाइमंड रिंग पहनी हुई है अगर मैं ऐसी सारी कुछ काम करती तो शायर मुझे ये रिंग वगेरी उतावना पड़ता था तो आप देखे कि कितने आसा निस है मैंने सिता फल के बीबी निकाल दिये और मैंने सिता फल का मिल्कशेब भी बना दिया ये प्रोड़क की और सारी रेसिपी आपके पास आएगी पर ये वीडियो जिनों ने भी आपको भेजा है उनकी पास से आप ये प्रोड़क की प्राइस और ये सारी जाम करी जरूर लीजे तो और एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ में हम आ रहे है तो रहा देखे हमारी नेक्स्ट रेसिपी के थेंक यू